Morphology of chromosome can be best study at. सबसे पहले समझो कि मॉर्फोलॉजी का मतलब क्या होता है। अगर मैं बात करती हूँ मॉर्फोलॉजी के बारे में, इसका मतलब होता है स्ट्रक्चर। क्या होता है? एक तरीके का स्ट्रक्चर। अब किसी भी चीज़ का स्ट्रक्चर आप कब पता कर पाएंगे? जैसे अगर मैं कहती हूँ कि ये हाउस बन रहा है, राइट, घर बन रहा है। अब ये घर को आप कब देख पाएंगे कि कब बेटर बना है? जब कुछ हद तक बन जाएगा। ऐसा तो नहीं है कि एक दीवार अगर आप खड़ी कर दोगे आप कहोगे घर बढ़िया बन रहा है, नहीं। उसी तरीके से हमारे जो सेल्स होते हैं उनमें Chromosomes पाए जाते हैं। ये मैंने आपको दिखाए भी थे पिछले लेसन में। तो Chromosomes का मतलब आपको पता है कि हमारे ह्यूमन बीइंग में टोटल 46 तरीके के Chromosomes पाए जाते हैं, जिसको हम बोलते हैं 23 pairs, राइट। 23 पेयर्स जो हैं ये डिसाइड करते हैं कि वेदर हमारा जो करेक्टरिस्टिक्स क्या रहेगा। अब Chromosomes की स्टडी कब बेटर की जाएगी? जब वो बहुत ज़्यादा वेल डेवलप हो चुके होंगे। तो सेल का एक फेस आता है जिसको हम बोलते हैं metaphase. This is a third phase, जब सेल बहुत ज़्यादा ग्रोन अप हो गया होता है और इस टाइम पे हम Chromosomes को बेस्ट स्टडी कर सकते हैं। तो ये क्वेश्चन आपका पूछा गया था। This is also very important question.